कि देवेंद्र मंच पे खड़ा हुआ था, तो भाई एक तस्वीर ला दो, एक विषय ला दो कि मैंने कहीं बयान दिया या मैंने कहीं आ, किसी को उत्तेजित करने का काम किया। तो जनता की सेवा के लिए बने हैं, ना कि जनता को मिसगाइड करने के लिए बने हैं। रूप शासन प्रशासन को आगे कार्रवाई करनी थी, उसमें वो नाकामयाब रहा। शासन प्रशासन की गलती के कारण कितने लोगों को समस्या हुई। स्थानीय जो बलौदाबाजार के लोग हैं, बहुत सारे लोगों लोग उस पूरे जो हिंसा हुई उसके चपेट में आए। प्रदर्श प्रदर्शनकारियों में भी बहुत सारे ऐसे लोग जो जिनकी कोई गलती नहीं थी, वो भी उस हिंसा के चपेट में आए। वहाँ पर स्थानीय लोग जो वहाँ व्यापारी लोग हैं वो भी चपेट में आए, प्रशासन के कर्मचारी भी चपेट में आए। और जब ये सब की जिम्मेदारी लेने का समय है और बताने का समय है जनता के बीच में कि हाँ हमारी नाकामी है और हमसे गलती हुई जिसके कारण ये हुआ, तब आरोप प्रत्यारोप कर कर मंत्री अपनी साख बचाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनको शर्म आनी चाहिए। ठीक है, उनको ये गैर जिम्मेदाराना रवैया शोभा नहीं देता। जनता ने विधायक बनाया है, मंत्री बने हैं, मंत्री बने हैं तो जनता की सेवा के लिए बने हैं, ना कि जनता को मिसगाइड करने के लिए बने हैं। आपको सीधी सीधी बात करनी चाहिए कि ये प्रकरण में अभी तक परिस्थितियां क्यों नहीं ठीक कर पाई शासन प्रशासन, और जो जिम्मेदार हैं उसके ऊपर कार्रवाई करना चाहिए, जांच करनी चाहिए। जबकि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके हमारे कांग्रेस के समाज के जो वरिष्ठ नेता हैं, जिनको समाज ने आ, जब भी भी आंदोलन हुआ उनको याद किया तो वो पहुंचे, उनके बारे में बोलना या मेरा, मैं बिलासपुर लोकसभा लड़ा, बहुत सारे समाज के लोगों का फ़ोन आया कि देवेंद्र जी हमारे समाज का धरना है, आप उसमें समर्थन करने आइए। मैं वहाँ पहुँचा, लगभग 10 से 15 मिनट में वहाँ धरने पे उनके साथ नीचे बैठा, क्योंकि सामाजिक कार्य था, मैं आ, मंच पे नहीं जा सकता था। और मंत्री जी कहते हैं, मैं कल पीसी देख रहा था, उसमें ये कहते हैं कि देवेंद्र मंच पे खड़ा हुआ था, तो भाई एक तस्वीर ला दो, एक विषय ला दो कि मैंने कहीं बयान दिया या मैंने कहीं आ, किसी को उत्तेजित करने का काम किया। हाँ, मैं समर्थन करने गया था और मैंने उसको स्पष्ट रूप से कह रहा हूं कि हाँ मैं समर्थन करने गया था, समर्थन किया हूं और समर्थन करूंगा। और वो कोई भी हमारे लोगों की भावना पूरे छत्तीसगढ़ के अंदर अगर आहत होगी, सरकार से बात करने की बात होगी, तो ये मेरी नैतिक जिम्मेदारी है, नैतिक कर्तव्य है कि मैं उनकी भावनाओं के अनुरूप, मेरे क्षेत्र के लोगों की भावनाओं के अनुरूप मैं उसमें उनकी सहमति दूं। लेकिन वहाँ अगर आगजनी हो रही है, वहाँ अगर बैरिकेड तोड़े जा रहे हैं, वहाँ अगर कुछ असामाजिक तत्व आकर पूरी व्यवस्था को खराब कर दे रहे हैं तो उसकी जिम्मेदारी सम्मानित वहाँ के प्रशासन की है और प्रशासन के ऊपर बैठे सरकार के लोगों की है, मंत्रियों की है, मुख्यमंत्री की है। मैं आपके माध्यम से हमारे माननीय पूर्व मुख्यमंत्री जी ने मांग की है, कांग्रेस पार्टी ने मांग की है कि गुमराह मत करो, इस्तीफा दो।